Hello guys, welcome back to my channel. तो आज हम बनाएंगे चंद्रकला। तो चलिए चंद्रकला की रेसिपी शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने ढाई सौ ग्राम मैदा लिया है और हमने एक कप घी लिया है। इसे ना ज़्यादा हमें मेल्ट करना है, ना ही ज़्यादा जमा हुआ लेना है। तो इसको अच्छे से डाल के मैश करेंगे हाथ से। मोयन तैयार कर लिया है। इस तरह से हम हाथ से मसल मसल के इसे आटा और घी को मिक्स करेंगे। अच्छे से मैदे को घी को मिक्स करेंगे जब तक मुट्ठी बनके तैयार ना होए। तो देखिए मुट्ठी बन रही है। बस ये परफेक्ट मोयन हमारा तैयार हो गया है। तो ऐसे ही हमें मोयन डालना है और उसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हम डो तैयार करेंगे। एक साथ पानी नहीं डालेंगे, जितना हमें ज़रूरत है उतना ही डालेंगे। तो इसको डो तैयार कर लेते हैं। ये देखिए, ये हमने कुछ ड्राई फ्रूट लिया है, किशमिश, चिरौंजी, काजू, बादाम और पिस्ते। तो इन सबको हमने और सूखा हुआ नारियल लिया है, उसको ग्रेट कर लिया है। फिर हमने खोया लिया है ढाई सौ ग्राम, इसको कद्दूकस लिया या हाथ से भी आप तोड़ सकते हैं। आधा कप चीनी लिया है, मीठा ज़्यादा नहीं रखेंगे क्योंकि हमें चाशनी भी बनाना है। ये ड्राई फ्रूट भी डाल देंगे इसी समय। इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे, अच्छे से मिला लेंगे चीनी, खोया और ये ड्राई फ्रूट। तो ये लीजिए मिल गए हैं। अब इनके छोटे-छोटे पेड़े बनाएंगे। इस तरह बना के हम तैयार कर लेंगे, जिससे हमें चंद्रकला बनाने में आसानी रहेगी। और इसे ढक के हमने रख दिया था बीस मिनट के लिए। देखिए ये बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है। फिर से हम मसलेंगे, थोड़ा सा हाथों में घी लगाकर चिकना कर लेंगे बिल्कुल। तो ये लीजिए चिकना हो गया हमारा मैदा। और इसके छोटे-छोटे पेड़े बनाएंगे। एक बड़ी सी लोई लेके बनाएंगे, छोटे नहीं बनाएंगे। और पूरे चकले में बेल लेंगे इसको। आप थाली में बेल सकते हैं, चॉपिंग बोर्ड में, तो आसानी से छोटे-छोटे कट कर लेंगे, अब बन जाएंगे। तो हम एक चम्मच पानी और एक चम्मच मैदा लेके इसको घोल तैयार करेंगे। इसे अच्छे से मिला लेंगे कि मैदा का घोल बनके तैयार हो गया है। और ये हमने बड़ी सी पूड़ी बेल लिया है। एक कटोरी या एक गिलास से आप इसे कट करें।
ऐसे बेलने से बहुत जल्दी बन के तैयार होती हैं। एक एक बेलने में बहुत टाइम लगता है। तो इस तरह आप ज़रूर बनाएँ। तो ये लीजिए, हम एक साथ सब कट कर लिया, इसका एक्स्ट्रा आटा निकाल लेंगे। न ज़्यादा मोटी, न ज़्यादा पतली, हमने एक साथ सब बना के तैयार कर लिया। फिर हम एक कटोरी चीनी लेंगे और एक कटोरी पानी लेंगे। जिस कटोरी से हमने चीनी लिया, उसी कटोरी से हमें पानी लेना है और चाशनी बना के तैयार कर लेंगे। अब ये जो हमने खोया की टिक्की बनाई थी तो उसको बिली हुई पूड़ी के ऊपर रखेंगे और ये जो घोल बना के तैयार किया था तो इसको किनारे में इस तरह लगा देंगे ताकि तलते समय खुले ना। अब ये दूसरी लेंगे इसके ऊपर रख देंगे और किनारों से इस तरह से प्रेस करते हुए चिपका देंगे। अच्छे से हमें सील करना है, फिर उठाकर चंद्रकला का डिज़ाइन बनाएंगे। तो किनारे हमें इस तरह दबा के पतले कर लेंगे, अच्छे से पतले करेंगे। तो ये लीजिए, पतला हो गया। बस एक किनारा दबाएंगे इस तरह, एक दूसरे के ऊपर चढ़ाते हुए इस तरह हम डिज़ाइन चंद्रकला का दे देंगे। तो देखिए, ये देखने और खाने में बहुत अच्छे लगते हैं, तो आप ज़रूर बनाइएगा। तो ये लीजिए, देखिए आप कितनी सुंदर बन के तैयार हुई है हमारी चंद्रकला। इसी तरह हम सारे बना के तैयार कर लेंगे। दूसरा भी इसी तरह बनाएंगे, घोल लगा के चिपका देंगे और फिर से किनारा दबाएंगे। इधर हमारी चाशनी बनके तैयार हो गई है। चाशनी हमें चिपचिपी बनाना है एक तार की, और तेल रख दिया गर्म होने के लिए। चाशनी में हम डालेंगे हाफ टी स्पून इलायची पाउडर और अच्छे से घोल देंगे। चेक कर लेते हैं चाशनी, तो देखिए तैयार हो गए हमारे, सारे एक साथ बना लिया है। तो तेल भी चेक कर लेंगे, तेल गर्म हो गया तो एक एक करके हम इन्हें तल लेंगे। एक साथ हम ज़्यादा नहीं डालेंगे, बस दो से तीन ही डालेंगे। और अभी इन्हें इसके ऊपर इस तरह हम तेल डालेंगे और पलट पलट के सेंक लेंगे। इस तरह हम इनके ऊपर गरम तेल डालते रहेंगे तो ये चारों तरफ से अच्छे से सेक जाएंगी। तो देखिए कितनी अच्छी बन के तैयार हुई है हमारी चंद्रकला। तो इसी तरह आप भी बनाइएगा। और अभी चाशनी ना ज़्यादा गर्म ना ज़्यादा ठंडी, मीडियम करके इनको हम एक एक करके चाशनी में डिप करेंगे।
अलट पलट देंगे इसी में। बस एक मिनट के बाद इनको निकाल लेंगे अब। इनको हम निकाल लेंगे अब। और फिर से हम इन्हें सर्व कर लेंगे। अब ये हमने थोड़ा सा नारियल का पाउडर लिया है। इस तरह से पिस्ता और डेसिकेटेड नारियल से हम सर्व कर लिया है। तो तो ये चंद्रकला बहुत टेस्टी बनके तैयार होती हैं। तो आप तो आप ज़रूर बना के ट्राई करें और कमेंट में ज़रूर बताएँ कि ये कैसी बन के तैयार हुई हैं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। तो देखिए कितनी देखने में सुंदर लग रही हैं। तो प्लीज़ प्लीज़ ज़रूर लाइक करें। Thank you for watching.